हेलो एवरीवन, तो आज हम देखेंगे इस तरीके की ये टिक्की। ये बहुत प्यारा डिज़ाइन बनता है गाइस। यहाँ पर ये मैंने थ्री रो में डिज़ाइन कंप्लीट किया है। बहुत इजी बन जाता है, बिगनर्स भी इसको इजी बना सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ डिज़ाइन अच्छा लगेगा। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। अगर वीडियो पूरा देखने के बाद अच्छा लगे तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ये अभी थोड़ा सा राउंड दिखाई दे रहा है टिक्की, लेकिन हम इसको जब जोड़ते जाएंगे तो इस तरीके से स्क्वायर में ये शेप ले लेगी टिक्की, देखिए इस तरीके से। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। तो वीडियो में पूरा बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप स्टिचिंग से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हैं तो मेरे दूसरे चैनल को भी विजिट जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे मैंने इसको बनाया है। दूसरे चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, या फिर आप अनय मोम बुटीक करके जो है सर्च कर सकते हैं, चैनल आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। तो सबसे पहले हम लगाएंगे यहाँ पर एक स्लिप not. अगर उसके बाद one two three four five six chain बनाएंगे और सिक्स चैन का एक छोटा सा हम यहाँ पर लूप तैयार करेंगे। अगेन हम one two three three chain हमारी है डबल क्रोशिया, वन टू थ्री चैन और लगाएंगे जो हमारे डिस्टेंस के लिए होंगे। यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से, फिर से वन टू थ्री चैन लगाएंगे, फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से वन टू थ्री चैन बनाएंगे। इसी तरीके से हमने थ्री थ्री चैन लगाकर टोटल हमने ये एट लूप तैयार करने हैं। तो चलिए करते हैं। टोटल यहाँ पर देखिए one two three four five six seven eight हो गए हैं। वन टू थ्री चैन बनाकर अब जो हमने थ्री की चैन सिक्स की चैन बनाई थी उसके वन टू थर्ड वाली चैन में हम जाकर स्लिप स्टिच कर देंगे ताकि हमने डबल क्रोशिया भी मिल जाए और डिस्टेंस भी मिल जाए इस तरीके से। फिर हम जाएंगे थ्री की चैन में डिस्टेंस पर, फिर हम यहाँ पर थ्री की चैन बनाएंगे और यहाँ पर इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया, फिर से इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया और फिर से इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये टोटल फोर हो गई हैं चैन को काउंट करते हुए। वन टू थ्री यहाँ पर मैं चैन बनाऊंगी और फिर से four time one two three four इस तरीके से फोर इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया सभी को एक साथ ओवर करेंगे। वन टू थ्री चैन लगाएंगे, फिर से नेक्स्ट में जाकर वन टू थ्री फोर इसी तरीके से सभी में four four incomplete double crochet बनाते हुए थ्री थ्री की चैन बनाकर राउंड को कंप्लीट करें। ये इस तरीके से कंप्लीट हो गई है। फिर मैं जाकर यहाँ पर जो स्टार्टिंग में थ्री की चेन बनाई थी हम इस पर जाएंगे और इसको स्लिप स्टिच कर देंगे। अब हम स्लिप स्टिच करते हुए यहाँ पर देखिए वन पे स्लिप स्टिच करेंगे। अगेन हमने जो चैन थी हमारी हम वहीं पर आ जाएंगे जो हमने थ्री थ्री चैन का डिस्टेंस क्रिएट किया था। अगेन यहाँ one two three फोर चैन बनाएंगे और यहाँ पर टोटल सेवन ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो वन चैन है मेरी और सिक्स टाइम मैं ट्रिपल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए टू चैन को काउंट करते हुए थ्री हो गए हैं, फोर फाइव सिक्स सेवन, इस तरीके से देखिए one two three four five six seven. अब यहाँ पर one two three four five six seven eight nine, nine chain बनाएंगे और वन लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पर वन चैन को हम स्किप करेंगे और नेक्स्ट वाली चैन में जाकर फिर से हमने seven time one two three four five six seven, इस तरीके से सेवन टाइम बना लिए हैं इस तरीके से। देखिए अब हमने फिर से यहाँ पर देखिए one two three four five six seven eight nine chain बनाएंगे। नाइन चैन बनाकर इसको स्किप करेंगे, यहाँ पर बनाएंगे, फिर इसको स्किप करेंगे, यहाँ पर बनाएंगे, ये स्किप करके यहाँ पर ज्वाइन करेंगे। तो चलिए मैं बनाती हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये टिक्की बना ली है। यहाँ पर नाइन चैन बना ली है। जो स्टार्टिंग में थ्री की चैन थी उसके टॉप पर जाकर, सॉरी जो फोर की चैन थी उसके टॉप पर जाकर मैं इसको एक स्लिप स्टिच कर दूँगी इस तरीके से, और इसको हम लॉक करेंगे यहाँ पर। तो ये देखिए लॉक करने के बाद मैं इसको यहाँ से कट कर दूँगी इस तरीके से। कट करने के बाद हम इसको बैक साइड में हाइड करेंगे, देखिए इस तरीके से। तो ये एक टिक्की बनके मेरी तैयार है। इसी तरीके से हम टिक्कियाँ बनाकर इसमें जोड़ेंगे। तो किस तरीके से जोड़ते हैं, तो चलिए मैं एक टिक्की और बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। अब मैंने देखिए यहाँ पर इतनी टिक्की इसको बना लिया है। अब क्या करेंगे हम, यहाँ पर हमने नाइन चैन बनाई है। सबसे पहले हम बनाएंगे one two three four chain बनाएंगे। अब किसी भी चैन से यहाँ से आपने देखिए किसी भी चैन से आपने लेना है और यहाँ से हम काउंट करेंगे one two three four, fifth वाली चैन इस तरीके से, और इस वाली चैन को इसमें से इस तरीके से क्रॉस करेंगे, वन टू थ्री फोर चैन लेंगे और यहाँ पर इस वाली चैन को छोड़कर इस तरीके से वन चैन का डिस्टेंस छोड़ेंगे और यहाँ पर अगेन सेवन टाइम हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए मैंने सेवन ट्रिपल क्रोशिया बना लिए हैं, अगेन फोर चैन बनाई है। अब हम इस वाली चैन में आएंगे। यहाँ पर देखिए one two three four fifth वाली चैन आपने लेनी है, क्योंकि हमने नाइन चैन बनाई थी, नाइन में सेंटर वाली फिफ्थ वाली चैन होगी और उसमें होकर हम इसको इस तरीके से क्रॉस करेंगे, अगेन 1 2 3 4 चैन बनाएंगे। इसी तरीके से हमने यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर बनाएंगे, फिर यहाँ से छोड़कर हम यहाँ पर बनाएंगे और पूरे फ्लावर को कंप्लीट करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर ये कंप्लीट कर ली है। अब ये जो स्टार्टिंग में हमने 4 चैन बनाई थी, इसके टॉप पर जाकर मैं इसको स्लिप स्टिच करूँगी, चैन लूँगी और इसको मैं यहाँ से कट कर दूँगी इस तरीके से। बैक साइड में सबसे पहले हम इसको हाइड करेंगे ताकि हमारा वर्क जो है वो फिनिश दिखाई दे इस तरीके से। अब ये देखिए इसका ये सेंड के इस तरीके से, ये अभी राउंड है लेकिन जब ये बनेगी तो ये स्क्वायर में टिक्की जो है हमारी इस तरीके से शेप लेगी। देखिए इस तरीके से। अगर आपकी वूल जो है वो थिक है तो आप 9 की जगह पे 11 चैन भी बना सकते हैं, लेकिन ऑड नंबर में चैन बनानी है आपको। तो इसी तरीके से आप इसको जोड़ते जाएंगे, आपके टेबल रनर या फिर थालपोश बनके तैयार हैं। अगर आप इसको कंप्लीट देखना पसंद करेंगे तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं बताऊंगी। तो बहुत प्यारा डिज़ाइन है इसका। थोड़ा सा इसका जो कलर है वो थोड़ा आपको नहीं, थोड़ा डार्क है इसलिए, लेकिन अगर आप नॉर्मल देखेंगे तो बहुत प्यारा लग रहा है ये। तो कैसा लगा है कमेंट करके बताना ना भूलिएगा। चैनल पहली, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिएगा।